Hello everyone, welcome back to mini garden. कैसे हो फ्रेंड्स आप सब लोग? I hope सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। तो फ्रेंड जो भी मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलना और लाइक शेयर और कमेंट करना भी मत भूलना। तो फ्रेंड्स आज मैं बात कर रही हूँ कुछ ऐसे प्लांट्स के बारे में जो हमारे घर के वातावरण को शुद्ध भी रखता है और हमारे घर के घर के लिए बहुत शुभ भी माने जाते हैं। तो फ्रेंड्स कुछ ऐसे ही पौधों के आज मैं बात कर रही हूँ, कुछ ऐसे प्लांट्स हैं जो आप अपने घरों में इसको ऐड कर सकते हो, जो नहीं लगा रखे आप इसे ज़रूर से लगाना। तो फ्रेंड्स सबसे पहले मैं आपको जैसे प्लांट्स अपने दिखा रही हूँ, ये है rubber plant, baby rubber plant, जिसे हमें पेपरोमिया भी बोलते हैं। तो ये छोटा बेबी रबर प्लांट है, एक दूसरा होता है इसे ब्लैक प्रिंस भी बोलते हैं, पर ये वेरीगेटेड वाला है बेबी रबर प्लांट। ये air purifier plant है फ्रेंड, जो घर के वातावरण को शुद्ध रखता है और ये बहुत शुभ माना जाता है। इसे आप धूप में तो मत रखना, इसको इंडोर ही रखना, जैसे कि मैंने इसे अपने पोर्च में ही रखा है तो बहुत अच्छे से ये सर्वाइव कर रहा है। तो फ्रेंड्स ये कई वैरायटी में भी आती है, कई मैंने आपको दिखा भी रखा है, मेरे पास कई वैरायटी है, ग्रीन है और येलो वाइट में है, तो फ्रेंड्स कई ब्लैक में भी है, तो कई वैरायटी में आपको ये मिल जाएगा। तो आप इसे ज़रूर से अपने गार्डन में ऐड करना। और फ्रेंड दूसरे नंबर पे है जिसे मनी प्लांट। मनी प्लांट एक बहुत अच्छा प्लांट है, ये सुख समृद्धि के लिए भी बहुत अच्छा है, घर के लिए बहुत शुभ माना जाता है। आप इसे पानी में भी इजीली ग्रो कर सकते हो। तो जैसे मेरा ये मनी प्लांट है, इसको मैंने एक छोटे से पॉट में ही लगा रखा है। तो इसको मैंने कभी भी आप मनी प्लांट फ्रेंड्स लगाते हो तो फिर इसको जो उसकी जो स्टेम होती है रूट्स, उसको नीचे की साइड से मत, जैसे लटक जाते हैं ना, तो उसको ऊपर ही करना, क्योंकि मनी प्लांट ऊपर की साइड ज़्यादा कहते हैं, ऊपर की साइड होना ज़्यादा बेटर है। तो आप इसे ज़रूर से, और जब भी आपकी जो ये स्टेम बेल, तो उसको ऊपर की साइड करना, तो इसलिए बहुत शुभ माना जाता है। और ये air purifier भी प्लांट है फ्रेंड, तो ये मनी प्लांट बहुत शुभ माना जाता है। तो फ्रेंड ये दूसरे नंबर पे है मनी प्लांट। और तीसरे नंबर पे फ्रेंड्स ये इंग्लिश आईवी। इंग्लिश आईवी की कई वैरायटी है। आ, मेरे पास तो इसकी जो लीव्स है बहुत छोटी छोटी है, ये देखिए। कई तरह के भी इंग्लिश आईवी है जिसकी लीव थोड़ी सी बड़ी होती है, पर ये छोटी वाली है, ट्रायंगल करके देखिए। तो फ्रेंड्स ये air purifier plant है, ये बहुत अच्छा है, ये हमारे घर के वातावरण को शुद्ध रखता है। तो आप इसे भी लगाना और ये बहुत ही खूबसूरत लगता है। इसकी बेल देखिए, बहुत ही प्यारी लग रही है। मैंने इसे ऐसे एक वो है बे क्या स्टैंड है, उसमें मैंने ऐसे करके फंसा रखा है, क्योंकि इसकी जो बेल है ना, काटने का मन नहीं करता तो मैंने इसको ऐसे घुमा रखा है सारी बेल को। तो ये बहुत ही प्यारा लगता है फ्रेंड्स, ये बहुत ही सुंदर है। आप इस टाइम इसकी कटिंग भी लगाइए, हो जाएगा। तो ये बहुत लकी भी प्लांट है फ्रेंड्स, आप इसको ज़रूर से लगाना। और फ्रेंड्स, ये चौथे नंबर पे है मेरा स्पाइडर प्लांट। ये देखिए, ये air purifier plant भी है फ्रेंड्स, ये लो मेंटेनेंस प्लांट है, आप इसे ज़रूर से लगाना। ये वैसे भी बहुत ईजिली ग्रो हो जाता है। अगर आप इसको लगाते हो तो इसके जैसे ये छोटे छोटे बेबी प्लांट्स हैं ना, इनके जो छोटे छोटे बेबीज़ निकल रहे हैं, तो आप इसमें इसे पानी में डाल दीजिए तो ईज़िली ग्रो हो जाएगा। फिर आप इसको मिट्टी में लगा दो तो बहुत जल्दी ये हो जाता है। और फ्रेंड्स, ये लो मेंटेनेंस प्लांट है, आप इसे धूप में मत रखना कि धूप में ये बहुत जल्दी इनके जो लीव्स होती है ना, ये बहुत जल्दी ख़राब हो जाती है। ये कई वैरायटी में भी आते हैं, येलो में भी आते हैं फ्रेंड्स, मेरे पास दो तरह के हैं, नहीं तीन तरह के हैं, तो बहुत ही प्यारे लगते हैं ये फ्रेंड्स। इसको भी air purifier plant में ही माना गया है, तो आप इसे भी ज़रूर से ज़रूर से लगाना, इसे बहुत ही प्यारा प्लांट है ये। और ये है जो घर घर के कोने में रखा जाता है एरिका पाम, ये तो बहुत ही खूबसूरत प्लांट है फ्रेंड्स, ये बहुत ही प्यारा लगता है। इसे मैंने कल ही ट्रांसफ़र किया है, दूसरे पॉट में शिफ्ट कर रखा है। तो फ्रेंड्स, ये air purifier plant भी है, इसे घर के जो हमारे कार्बन डाइऑक्साइड जो गैसें होती है उसको ही शुद्ध करते हैं। तो आप इसे अपने घरों में लगाइए, इसको बेडरूम वगैरह में, आप किचन में, साइड में कहीं भी लगा सकते हो। मैंने तो कई जगह लगा रखा है, ऐसे भी मेरे रूम में कई प्लांट्स हैं बहुत सारे। तो फ्रेंड्स, आप इसे ऐड करिए अपने गार्डन में, और ये घर के लिए भी बहुत अच्छा प्लांट है, शुभ भी माना जाता है, air purifier भी है, तो कई गुण हैं इन प्लांट्स में। तो आप ये वैसे भी घर में बहुत सुंदर लगते हैं, तो आप इसे भी अपने गार्डन में ऐड ज़रूर से करना। और फ्रेंड्स, ये है छठे नंबर पे मेरा पीस लिली, जो कि बहुत प्यारा प्लांट लगता है। ये यह हर घर में ही होता है। इसमें आपने फ्लावर्स देखे होंगे, वाइट कलर के निकलते हैं और बहुत ही बहुत ही सुंदर लगते हैं, तो मुझे बहुत ही प्यारा लगता है। एक मेरा जो पीस लिली है वो मर चुका है और ये ही बचा है अभी फ़िलहाल तो, पर बहुत अच्छा हो रखा है। इसको मैंने इंडोर ही रखा है क्योंकि ये indoor plants है फ्रेंड्स, और इसमें जो फ्लावरिंग होती है वो भी बहुत खूबसूरत लगती है। ये भी एक air purifier plant है, ये घर को शुद्ध वातावरण को शुद्ध रखता है। आप इसे भी अपने गार्डन में लगा सकते हो। तो इसको आप अधिकतर इंडोर ही रखना, ये ज़्यादा इसको फर्टिलाइज़र देने की ज़रूरत नहीं है। आप पंद्रह दिन में एक बार दे सकते हो, कुछ भी दे सकते हो जो आप अपने गार्डन में देते हो, तो बहुत अच्छे से सर्वाइव होगा। तो ये मेरा छठे नंबर पे है पीस लिली। और फ्रेंड्स, सातवें नंबर पे है ये स्नेक प्लांट, जो हर घर में ही होते हैं। स्नेक प्लांट एक लो मेंटेनेंस प्लांट है, जैसे पता है कि स्नेक प्लांट बहुत ही अच्छा है। ये कई वैरायटी में भी आते हैं, ये lucky plant भी माना जाता है, घर के लिए बहुत शुभ होता है। और ये तो air purifier plant है, ये सभी को ही पता है। और ये फ्रेंड जो घर की जो नमी होती है ना, उसको भी दूर करता है। और जैसे फ्रेंड बहुत से लोग एलर्जी होती है तो एलर्जी में भी बहुत सुधार लाता है। तो स्नेक प्लांट तो बहुत ही अच्छा प्लांट है, आप इसे ज़रूर से लगाओ। और इस वैसे ही ये शुभ भी माना जाता है। तो स्नेक प्लांट सबसे बेस्ट और सबसे प्यारा प्लांट है, आप इसे ज़रूर से ऐड करना। और फ्रेंड ये है lucky bamboo, जो फेंगशू में बहुत शुभ माना जाता है इस पौधे को। ये कई उसमें भी आते फ्रेंड, जैसे कि पॉट में भी लगा सकते हो आप, इसको पानी में भी ग्रो कर सकते हो। आपने देखा होगा lucky bamboo कई शॉप में भी होते, ऑफिस में भी रखते हैं, तो बहुत ही प्यारे लगते हैं lucky bamboo. और ये भी air purifier plant है, आप इसे भी ज़रूर से अपने गार्डन में ज़रूर से लगाना फ्रेंड्स। आप इसको अधिकतर आप इंडोर ही रखना, और वैसे भी ये इंडोर ही चलता है तो आप इंडोर रखना। और बहुत ही प्यारा प्लांट है, तो इसको भी ये बहुत लो मेंटेनेंस प्लांट है फ्रेंड। आप वीक में या फिर पंद्रह दिन में आप इसको कोई सा भी फर्टिलाइज़र आप इसे दे सकते हो, जो ये सर्वाइव करता है। और वैसे भी इसको ज़्यादा केयर की ज़रूरत नहीं है। तो ये बहुत ही प्यारा प्लांट है फ्रेंड्स। ये मेरा सातवें नंबर पे है lucky bamboo. और फ्रेंड्स ये मेरा आठवें नंबर पे है, जो लास्ट प्लांट में मैं नाम बता रही हूँ, ये है जीजी प्लांट। ये बहुत ही प्यारा लगता है फ्रेंड्स। ये भी air purifier plant है और घर के लिए भी बहुत शुभ माना जाता है। आप इसे भी ज़रूर से लगाना। ये दो वैरायटी में आती है, जैसे ये मेरा है ग्रीन वाले, और एक होता है जिसमें जिसकी लीव्स होती है ब्लैक कलर की, तो वो भी बहुत ही प्यारा लगता है फ्रेंड्स। तो आप इसे भी अपने गार्डन में ऐड करना, ये बहुत ही प्यारा है। इसको ये indoor plant है फ्रेंड। जो इसके ये इसके अंदर जो मिट्टी के अंदर जो इनके ऐसे लगता है छोटे छोटे आलू होते हैं, ये उससे ये मैं दिखाती हूँ। इसके नीचे जैसे ये है फ्रेंड्स, छोटी सी रूट्स आ रही है, इसके नीचे एक आलू होता है ना, तो उससे ये लगता है छोटे छोटे आलू से। आप इसको ना अगर लगाना हो तो इसकी लीफ से भी लग जाता है। जो इसकी एक छोटी सी लीव्स तोड़ के आप इसे पानी में डाल दोगे या फिर कोकोपीट में भी लगा दोगे तो ये बहुत जल्दी सर्वाइव करता है और बहुत जल्दी इसके रूट्स आते हैं। तो फ्रेंड्स ये बहुत अच्छा प्लांट है, आप इसे ईजिली ग्रो कर सकते हो। और ये air purifier जैसे मैंने बताया है, जो जो प्लांट्स मैंने बताए हैं वो सब air purifier है और घर के लिए बहुत शुभ माने जाते हैं। तो फ्रेंड्स ये है जो कुछ ऐसे प्लांट जिसको मैंने आपको शेयर किया है, जो हमारे घर के लिए बहुत शुभ माने जाते हैं और हमारे घर के वातावरण को भी शुद्ध रखते हैं। तो प्लीज़ ये प्लांट्स अपने घरों में ज़रूर से लगाइए। तो फ्रेंड्स कैसी लगी मेरी वीडियो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर से बोलना और लाइक शेयर ज़रूर से करना। और फ्रेंड जो मेरे चैनल पे हैं प्लीज़ वो सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो फ्रेंड्स बाय, टेक केयर।